कभी जीवन में अकेले भी चलना पड़े तो डरना मत क्योंकि समस्या शम्षान शिखर और सिंगासन इन सब पर इंसान अकेला ही होता है। खुबशूरत तस्वीर अक्स यानि नेगेटिव से तयार होती हैं वो भी अंधेरे में। इसलिए जब भी आपके जीवन में अंध्यार नजर आए तो समझ लीजिए कि इश्वर आपके भविश्य की सुन्दर सी तस्वीर का निर्मान कर रहा है। जीद की मिठास का अंदाजा तभी होता है जब आप हार का कड़वा घूंट पीते हैं। सिंदगी जब इम्तिहान लेती है तो तब तक नहीं छोड़ती जब तक उसमें छिपा सबक सिखा न ले। वक्त में छीना है तो वक्त ही देगा भी बस खुद को हालातों से कभी हारने मत देना। वक्त के साथ बदलना सीखो या वक्त को बदलना सीखो मजबूरियों को कोसो मत हर हाल में चलना सीखो। जब कोई काम तुम्हारी मर्जी से हो जाए तो इश्वर को धन्यवाद देना कि उसने तुम्हारी मर्जी को इतनी एहमियत दी। पर जब कोई काम तुम्हारी मर्जी से ना हो तो इश्वर को और धन्यवाद देना क्योंकि अब वो काम उनकी मर्जी से होगा। अगर आप बुरे वक्त से गुजर रहे हो तो ये बाते याद रखना बुरे वक्त का एक बहुत बड़ा फाइदा ये भी है कि फाल्तू के लोग छोड़ कर चले जाते हैं जन्दगी की ठोकर बड़ी निराली होती है जब भी लगती है कुछ न कुछ सिखा कर जाती है या किसी न किसी की असलियत दिखा कर जाती है तूफान का आना भी जरूरी है जन्दगी में तब ही तो पता चलता है कि कौन हाथ छुड़ा कर भाग रहा है और कौन हाथ पकड़ कर अगर आप उस वक्त मुस्कुरा सकते हो जब आप पूरी तरह तूट चुके ओ तो यकीन जानूं कि दुनिया की कोई चीज तुम्हें तोड नहीं सकती जब आप जीवन में सफल होते हैं तो आपके दोस्तों को पता चलता है कि आप कौन है और जब आप जीवन में असफल होते हैं तो आपको पता चलता है कि आपके दोस्त कौन है खुश रहने का मतलब ये नहीं है कि सब कुछ ठीक है खुश रहने का मतलब है कि आपने अपने दुखों से उठकर जीना सीख लिया है फिर मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना खयाल रखना और हमेशा मुस्कुराते रहना